बुरे वक्त में कुछ लोग खुद टूट जाते हैं और कुछ लोग जो है वो रिकॉर्ड बना जाते हैं। अब आप डिसाइड कर लो आप कौन सा काम जो है वो करना चाहेंगे। लेकिन साथ साथ एक बात और याद रखिएगा, कभी भी कभी भी कंफर्ट जोन से जो है वो सक्सेस निकल कर नहीं आता है। जब भी आपको सक्सेस देखना है तो मुश्किल वाले रास्ते से ही जो है वो आपको सक्सेस दिखाई देगी। बहुत कड़ी सच्चाई सच्चाई है। तो यहाँ से कम से कम आप बाहर निकलिए और ये रास्ते को आप अपनाइए। क्लास को स्टार्ट करूंगा और बोलूंगा चैनल के ऊपर जो भी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट आप सभी को मिलता रहे। और किसी भी एग्जाम का, यानी कोई भी एग्जाम का जो मॉक टेस्ट है ना, वो आप हमारे एप्लीकेशन SUCCESS KEY98 को डाउनलोड करने के बाद आप सभी देख सकते हो एप्लीकेशन के ऊपर हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में, ठीक है। और एक बात, अगर वहां से तीन सौ उनचास वाला पैकेज लेते हैं, मैं बार बार बोलता हूं आप यही लीजिएगा, वरना बहुत जन बोलते हैं भैया हर एक एग्जाम के लिए बार बार अलग लेना पड़ता है, इसीलिए मैं हमेशा बोलता हूं अगर तीन सौ उनचास वाला पैकेज बाई करते हैं तो एक साल के वैलिडिटी के साथ बैंक, रेलवे, एसएससी यानी हर एक एग्जाम का टेस्ट आपको दिया जाएगा, वो भी एक साल तक के लिए, ठीक है। सो और आज कवर करने वाले हैं हम सभी 6 मार्च के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर, कुछ इंपॉर्टेंट तथ्य के साथ। उसके पहले एक बार अपने क्लास का जो टाइमिंग है ना वो आप सभी देख लीजिए ताकि आपका क्लास जो है वो बिल्कुल मिस ना हो। और एक बात, आप सभी बोल रहे थे भैया रात को 10 बजे वाला जो 200 क्वेश्चन करवा रहे हैं रीजनिंग का, उसका प्लेलिस्ट बना दीजिए। तो उसका प्लेलिस्ट जो है वो मैंने क्रिएट क्रिएट कर दिया है, तो चैनल पर आते ही आपको वो प्लेलिस्ट जो है वो दिख जाएगा। तो देखते हैं आज का इंपॉर्टेंट करंट अफेयर पहला हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। और पहला क्वेश्चन है, पश्चिमी रेलवे घोषणा की है कि 24 अगस्त 2020 तक जो है आर वैलेट में प्रत्येक रिचार्ज पर कितने प्रतिशत जो है वो बोनस देगी। तो पश्चिम रेलवे यानी वेस्टर्न रेलवे जो है अब जितना भी आप आर वैलेट को रिचार्ज करोगे ना तो आपको पाँच प्रतिशत का जो है वो छूट दिया जाएगा। अब ये है क्या, यानी बोनस दिया जाएगा। आपने अगर आपके मोबाइल में यूटीएस होगा, ठीक है, अगर यूटीएस क्या है भैया, आप नॉर्मल भाषा में समझो ना कि रेलवे का एक वैलेट है जहां से आप टिकट वगैरह बुकिंग कर सकते हैं, ठीक है। अब रेलवे ऑनलाइन टिकट बुकिंग को बढ़ावा देने के लिए, और ये जो आर वैलेट है ना वो रेलवे का है, ठीक है। अब रेलवे क्या किया है, अब ऑनलाइन टिकट को बढ़ावा देने के लिए ताकि बहुत सारे लोग जो है वो इससे जुड़ सके, इसीलिए उन्होंने कहा है जब भी आप उस वैलेट को रिचार्ज कराओगे तो आपको पाँच प्रतिशत का जो है वो बोनस दिया जाएगा। मान लो आप एक सौ रुपए का रिचार्ज करवाते हैं तो आपको कितना बैलेंस मिलेगा, एक सौ पाँच रुपए, ठीक है, यही क्वेश्चन बोल रहा है। और ये ऑफर कौन दे रहा है आपका, तो वेस्टर्न रेलवे, पश्चिम रेलवे, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, विश्व बैंक जो है उसने घोषणा की है कि कोरोना वायरस प्रकोप से निपटने के लिए देशों की सहायता के लिए कितना सहायता पैकेज देगा। तो विश्व बैंक जो है, जो वर्ल्ड बैंक है, वह 12 मिलियन डॉलर देगा। और आप सभी को पता है, कुछ दिन पहले मैंने आप सभी को बताया था कि विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने 675 बिलियन डॉलर का, बिलियन नहीं मिलियन का हेल्प करने का फैसला किया है कोरोना वायरस के प्रकोप से बचने के लिए। ये भी आप एक क्वेश्चन याद रखना। तो विश्व बैंक के द्वारा कितना अनाउंसमेंट किया गया है, 12 बिलियन डॉलर। और जो आपका विश्व स्वास्थ्य संगठन है उनके द्वारा तो 675 मिलियन डॉलर। और अगर बात करें वर्ल्ड बैंक के, तो वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर कहां पर है, तो वाशिंगटन डीसी। और राष्ट्रपति कौन है, डेविड मालापास। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, 4 मार्च 2020 को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा वार्षिक ललित कला एकेडमी पुरस्कार कितने कलाकारों को सम्मानित किया गया है ललित कला एकेडमी पुरस्कार से? तो 15 कलाकारों को, ऑप्शन नंबर आपका ए। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, किस भारतीय महिला क्रिकेटर ने न्यूनतम महिला टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय बल्लेबाज रैंकिंग में शीर्ष स्थान हासिल किया है? कल रात को साढ़े ग्यारह बजे वाले करंट अफेयर के क्लास में मैंने बताया था, शेफाली वर्मा, ऑप्शन नंबर आपका डी। और आप सभी को पता है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के फाइनल में इंडिया और ऑस्ट्रेलिया जो है वो आपस में भिड़ेंगे। कब? 8 मार्च को। उस दिन क्या है आप सभी को पता है, महिला दिवस भी है 8 मार्च को, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, निम्नलिखित में से किस आ, कौन वो है जो भारतीय मूल के रहने वाली है लेकिन आ, भारत में उनका जन्म हुआ है लेकिन अमेरिका में रहती है, उनको अमेरिका में जो एक कोरोना वायरस को लेकर टास्क फोर्स बनाया गया है उसके प्रमुख सदस्य के रूप में नामित किया गया है। तो उस ग्रुप में शामिल किया गया है जिनका जन्म इंडिया में हुआ है, उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है आपका Seema Verma, option number B. याद रखिए क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, बीसीसीआई की चयन समिति के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये कौन है? सुनील जोशी, इंडिया के स्पिनर, लेफ्टर स्पिनर थे और बैटिंग भी ठीक ठाक कर लेते थे। तो इनको जो है बीसीसीआई की चयन समिति के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। और बीसीसीआई का प्रेसिडेंट कौन है? तो सभी को पता है सौरव गांगुली। हेडक्वार्टर तो वो है आपका कहां पर? तो सभी को पता है मुंबई। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, आभासी मुद्राओं के व्यापार पर आरबीआई के द्वारा जो है वो प्रतिबंध लगाया गया था, लेकिन किस न्यायालय के द्वारा जो है वो प्रतिबंध हटा दिया गया है? तो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो है वो बैन जो है वो हटा दिया गया है, ठीक है। और एक बात, सुप्रीम कोर्ट के जज का नाम क्या है? Chief justice of India. Exam में क्वेश्चन आया था आपका सीजीएल का, तो आंसर क्या होगा आपका? शरद अरविंद बोबडे, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, भारत ने निम्न में से किस तारीख को जन औषधि सप्ताह 2020 मनाया है? तो 1 मार्च से 7 मार्च तक ये जो है वो मनाया जाएगा। क्या? इंडिया सेलिब्रेट जन औषधि वीक 2020 कौन से तारीख से? 1 मार्च से 7 मार्च तक। और एक बात, इसका विषय याद रखिएगा, एग्जाम में काफी थीम के ऊपर क्वेश्चन आ रहा है। तो थीम क्या है इस हफ्ते का? सुविधा से सम्मान, ये आप जरूर याद रखना, इस बार का जो है वो आपका थीम है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, जम्मू और कश्मीर में स्टूडेंट हेल्थ कार्ड योजना किसने शुरू की है? तो वहां के उपराज्यपाल लेफ्टिनेंट गवर्नर, जिनका नाम क्या है, गिरीश चंद्र मुर्मू जी के द्वारा, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, कोरोना वायरस के प्रकोप से निपटने के लिए किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में एक टास्क फोर्स जो का गठन किया गया है? और ये किया गया है आपका नई दिल्ली में, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है और ये क्वेश्चन आज का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन बोल रहा है उत्तराखंड की ग्रीष्मकालीन राजधानी के रूप में कौन सी जगह नामित की गई है? कहने का मतलब है अब उत्तराखंड का जो है वो दो राजधानी हो जाएगा। एक तो आप सभी को पता है देहरादून है, अब दूसरा जो ग्रीष्मकालीन राजधानी हो जाएगा वो हो जाएगा आपका गैरसैंण। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप सभी नोट कर लीजिएगा, ठीक है। आज का आपका पहला प्रश्न यहीं से निकल कर आ रहा है। मैंने ये तो आपको बता दिया है उत्तराखंड के और राजधानी क्या है। आप सभी को कमेंट कर कर ये बताना है कि उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर का नाम क्या है, यानी वहां के मुख्यमंत्री का नाम क्या है और वहां के राज्यपाल का नाम क्या है। ये दो चीज आपको उत्तराखंड के बारे में कमेंट कर कर बताना है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, किस देश ने दुनिया का पहला मुफ्त राष्ट्र राष्ट्रव्यापी सार्वजनिक परिवहन शुरू किया है? Which country has launch the world first free national nation wide public transport? और ये स्टार्ट करने वाला है आपका लक्समबर्ग, ऑप्शन नंबर आपका सी। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, भारत में हर साल राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस कब मनाया जाता है? और ये मनाते हैं हम सभी 4 मार्च को, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, निम्नलिखित में से किसे टर्की में नए भारतीय राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? Who among the following has been appointed as the new Indian ambassador to Turkey? और उनका नाम है आपका संजय कुमार पांडा, ऑप्शन नंबर आपका डी। और टर्की के बारे में अगर देखा जाए तो वहां कैपिटल क्या है? अंकारा, मुद्रा टर्किश लीरा, और राष्ट्रपति वहां कौन है? तो रेसेप तैयप एर्दोगन। अगला प्रश्न हमारे सामने है, भारत में गूगल का यानी इंडिया में गूगल का दूसरा क्लाउड क्षेत्र जल्द ही किस शहर में लॉन्च किया जाएगा? तो ये लॉन्च किया जाएगा आपका नई दिल्ली में। और इसके साथ साथ ये भी याद रखिएगा, पहला क्लाउड क्षेत्र कहां पर जो है वो लॉन्च किया गया था? तो 2017 में कहां पर? मुंबई में। दूसरा कहां पर किया जा रहा है? तो नई दिल्ली में। याद रखिएगा क्वेश्चन ये वाला। अगला क्वेश्चन है, 2023 में कौन सा भारतीय शहर जो है वो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति यानी इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के सत्र की मेजबानी करेगा 2023 में? तो ये करने वाला है आपका ऑप्शन नंबर, और ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है, गांठ मान लो एग्जाम में बनेगा तो वो है आपका ऑप्शन नंबर बी मुंबई। ठीक है, तो ये थे आपकी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर कब का? 6 मार्च का। और इसका पूरा PDF आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो जाकर आप सभी डाउनलोड कर लीजिएगा। सो मेरे जितने भी भाई बहन देख रहे हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ अपने मम्मी और पापा दोनों का ही ख्याल रखिएगा। और क्लास अच्छा लगा होगा तो एक लाइक कर दीजिएगा वीडियो के ऊपर, ठीक है।